दर्शकों, आज हम आपको लिए चलते हैं एक ऐसी जगह जो काफ़ी प्राचीन है और जिसका पौराणिक महत्व है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं मथुरा के ध्रुव घाट की। अपनी सौतेली माँ के वाक्यबाण से व्यथित होने पर अपनी माता सुनीति के निर्देशानुसार पंचवर्षीय बालक ध्रुव देवर्षि नारद से यहीं यमुना तट पर मिला था। देवर्षि नारद के आदेश अनुसार ध्रुव ने इसी घाट पर स्नान किया और देवर्षि नारद से द्वादशाक्षर मंत्र प्राप्त किया। पुनः यहीं से मधुवन के गंभीर निर्जन एवं उच्च भूमि पर कठोर रूप से भगवत आराधना कर भगवत दर्शन प्राप्त किया था। यहाँ स्नान करने पर मनुष्य ध्रुवलोक में पूजित होते हैं। यहाँ श्राद्ध से पितृगण प्रसन्न होते हैं और गया में पिंडदान करने का फल भी उन्हें यहीं प्राप्त हो जाता है। यहाँ प्राचीन निम्बादित्य संप्रदाय के बहुत से महात्मा गुरु परंपरा की धारा में रहते आए हैं। प्राचीन निम्बादित्य संप्रदाय का ब्रजमंडल में यही एक स्थान बचा हुआ है, किंतु इस पवित्र स्थल की देखरेख न होने से यह स्थल भी गंदगी के ढेरों में तब्दील होता जा रहा था। इस पवित्र स्थल की शुचिता बनी रहे, इसके लिए Yamuna Mission ने यहाँ भी संपूर्ण रूप से साफ सफाई कर स्वच्छता अभियान चलाया और उसके बाद में वृक्षारोपण किया गया। इस स्थल को सुंदर सुंदर वृक्षों से सजा दिया गया और अब यहाँ लगाए वृक्षों में फूल खिल रहे हैं, फल आ रहे हैं। वहीं बच्चों के लिए भी झूले लगवाए गए हैं, जिससे आज वहाँ के बच्चे भी बहुत आनंदित हैं।